जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर सामान्य हिंदी के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। वीडियो पूरा अवश्य देखिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, गोस्वामी तुलसीदास की कृति कौन सी है? बताइए कौन सी कृति यहाँ पर तुलसीदास जी की है। आखिरी में आपके लिए बताना है कि कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं। तो आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर तुलसीदास जी की कृति बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा कृष्ण गीतावली, यानी कि विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है, सरासर शब्द है। ये सरासर शब्द जो है ये तत्सम है, विदेशी है, तद्भव है या देशज है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं। सरासर शब्द बताना है और ये शब्द कैसा है, तो आपका सही आंसर है दो का विकल्प नंबर बी राइट आंसर, विकल्प नंबर दो सही आंसर है। विदेशी शब्द माना जाता है सरासर। क्वेश्चन नंबर तीन क्या पूछा है, विद्यालय में संधि बताना है आपके लिए। गुण स्वर संधि है, व्यंजन संधि है, विसर्ग संधि है या फिर दीर्घ संधि है, दीर्घ स्वर संधि है। क्वेश्चन नंबर तीन है और आपका सही आंसर है कि विद्यालय में संधि बताना है, तो दीर्घ स्वर संधि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। दीर्घ स्वर संधि आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चार पूछा है, क्या पूछा है देख लेते हैं। पत्राही तिथि पायत वा घर के चहुपास, नित प्रति पौन्यो रहे आनन ओप उजास। इस पंक्ति में आपके लिए क्या बताना है, अलंकार बताना है। कौन सा अलंकार यहाँ पर होगा? अन्योक्ति अलंकार, सहोक्ति अलंकार, वक्रोक्ति अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार। क्वेश्चन नंबर चार है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर सही आंसर है अतिशयोक्ति अलंकार, यानी कि विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गाल बजाना मुहावरे का आशय बताना है। बढ़ बढ़ कर बात करना, ढींग हाँकना, बकवास करना, उक्त सभी। क्वेश्चन नंबर पांच है और आपका सही आंसर क्या होगा? गाल बजाना मुहावरे का आशय स्पष्ट करना है, तो आपका सही आंसर है उक्त सभी, यानी कि बढ़ बढ़ कर बात करना, डींग हाँकना और बकवास करना, ये उक्त सभी आपका सही आंसर है। इतर शब्द का अर्थ नहीं है, इतर शब्द का अर्थ नहीं है और इत्यादि, दूसरा या भिन्न। तो छह का सही आंसर है आपका यहाँ पर नहीं पूछा है, तो इत्यादि आपका राइट आंसर होगा। इत्यादि जो है इतर शब्द का अर्थ नहीं है, तो विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात पूछा है, राज दरबार पद में समास आपके लिए बताना है। राज दरबार पद में कौन सा समास यहाँ पर सही आंसर होगा? अव्ययीभाव, द्विगु, तत्पुरुष या फिर यहाँ पर द्वंद्व।
क्वेश्चन नंबर सात है और राज दरबार पद में समास पूछा है, तो तत्पुरुष आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, यानी कि विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा है, क्या पूछा है देख लेते हैं। विमल बुद्धि रहते है वाक्य आपके लिए बताना है। ये निषेध परक संरचना है, विनम्रता सूचक संरचना है, विधि सूचक संरचना है या फिर ये कारण कार्य संबंध संरचना है। तो क्वेश्चन नंबर आपका आठ है, आठ का राइट आंसर होगा निषेध परक संरचना है, यानी कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। सांप शब्द का अर्थ आपके लिए बताना है, यहाँ पर बताइए उरग या पन्नव, पन्नग या यहाँ पर भुजंग या उक्त सभी। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ है और सांप शब्द का पर्यायवाची बताना है, तो आपका सही आंसर होगा उक्त सभी जो यहाँ पर पर्यायवाची दिए हैं ये सांप शब्द के पर्यायवाची यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर दस आपसे पूछा है, अगर तुम मेरे साथ रहोगे तो मुझे सुविधा होगी। वाक्य है ये आज्ञा सूचक वाक्य है, इच्छा सूचक वाक्य है, विधानवाचक वाक्य है, संकेतार्थक वाक्य है। दस का सही आंसर बताना है। अगर तुम मेरे साथ रहोगे तो मुझे सुविधा होगी, वाक्य किस प्रकार है? संकेतार्थक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, यानी कि विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। यथार्थ का विलोम शब्द आपके लिए बताना है, प्रारब्ध, वास्तविक, प्रासंगिक या फिर कल्पना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और ग्यारह का सही आंसर बताना है और यथार्थ शब्द का जो विलोम शब्द होगा वह होगा कल्पना। क्या होगा? कल्पना आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर चार राइट आंसर होगा कल्पना, बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सुपरवाइजर का हिंदी पारिभाषिक शब्द आपके लिए बताना है, बताइए। क्वेश्चन नंबर बारह है, सुपरवाइजर का हिंदी पारिभाषिक शब्द क्या होगा? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर सही आंसर है पर्यवेक्षक। क्या राइट आंसर? पर्यवेक्षक आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, प्रतिबिंब शब्द में प्रत्यय आपके लिए बताना है, बिंबित या फिर इत, वित, ता, ये चार विकल्प हैं। प्रतिबिंब, बिंबित, प्रतिबिंबित शब्द में प्रत्यय का चयन करना है, कौन सा होगा यहाँ पर प्रत्यय? तेरहवां क्वेश्चन है और राइट आंसर है इत आपका सही आंसर होगा, इत प्रत्यय है। क्वेश्चन नंबर आपका चौदह पूछा है, क्या पूछा? फूल ही फूल ही फूल ही फल ही ना बेंत, जदपि सुधा वर सही जलद, मूरख हृदय ना चेत, जो गुरु मिलाही बिरंची सम। ये छंद है, इसमें आपके लिए छंद बताना है, इन पंक्तियों में कौन सा छंद होगा? सोरठा, उल्लाला, चौपाई या फिर दोहा।
क्वेश्चन नंबर चौदह है और इसमें छंद का चयन करना है, तो यहाँ पर सोरठा छंद होगा। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो एक है वह सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, दैनिक अग्निपथ समाचार पत्र प्रकाशित होता है रीवा से, मंदसौर से, उज्जैन से या फिर इंदौर से। तो पंद्रह का सही आंसर है ये प्रकाशित होता है इंदौर से, तो विकल्प नंबर चार सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सोलह है, ईसुरी किस बोली के कवि हैं? ईसुरी ये निवाड़ी, बुंदेली, बघेली या मालवी बोली के कवि माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है और आपका सही आंसर होगा बुंदेली बोली के कवि माने जाते हैं ईसुरी, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में विलोम शब्द योग में नहीं है, नहीं पूछा, रक्षक का भक्षक, अनादि का अनंत, लालसा का विरक्ति, योगी का भोगी। तो यहाँ पर आपका विलोम शब्द योग में नहीं है, तो सही आंसर है आदि, अनादि अनंत, अद अनादि अनंत ये जो है नहीं होगा, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर दो सही आंसर है। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, बताइए क्या होगा सही आंसर। शुद्ध वाक्य बताना है। हमारे शिक्षक प्रश्न करते हैं, मैं अपनी बात का स्पष्टीकरण करने के लिए तैयार हूँ, मैंने एक साल तक उनकी प्रतीक्षा देखी, यह काम आप पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर आपके लिए शुद्ध वाक्य का चयन करना है। हमारे शिक्षक प्रश्न करते हैं, ये शुद्ध वाक्य, विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में शुद्ध शब्द बताना है, शुद्ध शब्द कौन सा होगा? व्यवहार, रसायन या फिर प्रज्वलित या फिर विभीषिका, ये चार विकल्प हैं। उन्नीस का सही आंसर बताना है, राइट आंसर है प्रज्वलित आपका सही आंसर होगा, तो बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं, निम्नलिखित में समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द योग में नहीं है, बताइए। आकार, आकार, अगड़ बगड़ या फिर आदि, आदि, अवधि, अवधि, ये चार विकल्प हैं। समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द शब्द युग में नहीं है, अगड़ बगड़ आपका ये जो है सही आंसर होगा, विकल्प नंबर दो राइट आंसर यहाँ पर है। तो इस प्रकार यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट किए। कैसा लगा ये वीडियो, कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं आप कमेंट में जरूर बताएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।